एक made in India world freedom index. अभी के लिए देखो क्या होता है कि दुनिया भर में डेमोक्रेसी है या नहीं, भारत में कितनी डेमोक्रेसी है, चाइना में, रशिया में क्या इशू है, इसको लेकर जो भी रिपोर्ट आती है, जो भी इस पर रैंकिंग आती है, ये तैयार करते हैं पश्चिमी देश, प्राइमरली यूएसए या फिर यूरोपियाई देश। अब भारत में भी बात हो रही है और बहुत ही हाई लेवल पर बात हो रही है कि इंडिया में भी जो बहुत सारे थिंक टैंक हैं ये बनाएंगे made in India democracy report या फिर फ्रीडम इंडेक्स। अभी हाल ही में आप अगर देखो तो बहुत ही एक अजीब सी रिपोर्ट सामने आई थी वी डैम इंस्टीट्यूट की। वी डैम आपको पता होगा ये है स्वीडन बेस्ड इंस्टीट्यूट। इस इंस्टीट्यूट ने यह कह दिया कि भारत में तो अब डेमोक्रेसी है ही नहीं, यहाँ पर है इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी को कंपेयर किया जाता है काफ़ी बार तानाशाही से, तो इन्होंने ये कह दिया कि यहाँ पर इलेक्ट करके एक ऑटोक्रेट को बिठा दिया गया है। फिर आप अगर देखो तो यूएस बेस्ड जो फ्रीडम हाउस रिपोर्ट है, इसने ये कह दिया कि इंडिया अब एक डेमोक्रेसी नहीं है, ये एक पार्टली डेमोक्रेसी है, कुछ हद तक डेमोक्रेसी है। और इंडिया को इन्होंने उस लिस्ट में डाल दिया जहां पे पाकिस्तान है और कुछ और अफ्रीकन देश हैं। और उससे पहले आप अगर जाओ तो आपको याद होगा द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का एक इंडेक्स सामने आया था जिसका नाम था Democracy Index. इसमें भी इन्होंने ये कह दिया कि भारत एक फ्लॉड डेमोक्रेसी है, मतलब कि डेमोक्रेसी है मगर बहुत सी कमियों वाली डेमोक्रेसी है, यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम है। और, और ओवरऑल इन्होंने यहाँ पर रैंक दी फिफ्टी थर्ड। ना कुछ हद तक मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की जो रिपोर्ट थी काफ़ी हद तक न्यूट्रल थी, मगर बाकी जो फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट थी और जो वीडेम की रिपोर्ट थी उसमें साफ साफ लग रहा था कि ये बहुत हार्श थे इंडिया को लेकर। क्योंकि आप अगर कहोगे कि भारत में ऑटोक्रेसी है तो म्यांमार में क्या है, चाइना में क्या है, नॉर्थ कोरिया में क्या है, डेफिनेशन ही आप चेंज कर रहे हो इसकी। उसके अलावा आप अगर देखें तो काफ़ी बार जो ये इंडेक्स होते हैं इनके आलोचक ये कहते हैं कि इनमें एक पॉलिटिकल एंगल भी होता है। फॉर एग्जांपल यूएस की अगर मैं बात करूं तो जो इकोनॉमिस्ट का इंडेक्स था Democracy Index, इसमें उन्होंने ये तक कह दिया कि इंडिया के साथ साथ यूएस भी है एक फ्लॉड डेमोक्रेसी, यूएस भी एक परफेक्ट डेमोक्रेसी है नहीं। अब यूएस कब बनाए फ्लॉड डेमोक्रेसी? जब से डोनाल्ड ट्रंप पावर में आए हैं तब से हम देख रहे हैं कि यूएस की जो रैंक है लगातार गिर रही है। और अब लोग ये भी कह रहे हैं कि पॉसिबिलिटी है कि जो बाइडन के कुछ साल बाद हो सकता है कि यूएस एक प्रॉपर डेमोक्रेसी भी बन जाए। तो ये काफी बार देखा गया कि पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ भी काफी बायस्ड होती हैं ये रिपोर्ट्स। और इंडिया के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि देखो यूएस में इन रिपोर्ट्स पर लोग इतना ध्यान देते नहीं है, वहां पर इतनी ऑब्सेशन नहीं है लोगों को कि स्वीडन का एक थिंक टैंक हमारे बारे में क्या सोच रहा है। वेराज आप अगर इंडिया को देखो तो इंडिया एक ऐसा देश है जो वेस्टर्न ओपिनियंस को रखता है एक पेडेस्टल पर, मतलब कि हम लोग बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं कि अमेरिकन्स, यूरोपियंस हमारे बारे में क्या कह रहे हैं, ना सिर्फ पॉलिटिक्स या फिर गवर्नेंस में, हर एस्पेक्ट में। अब फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये बताऊं, हमारा कोई क्रिकेटर होगा जिसने स्कोर कर रखे होंगे तीस हज़ार रन या फिर उससे ज़्यादा रन, अचानक से इंग्लैंड का कोई एक बॉलर जिसने दो तीन टेस्ट मैच खेले होंगे वो बोल दे कि मेरे हिसाब से इंडिया का जो ये ग्रेट बैट्समैन है ये ओवररेटेड है, ये इतना महान था नहीं, इमीडिएटली आपको भी पता है कि इतने सारे इस पर आर्टिकल्स पब्लिश होंगे, लोग इस पर बात करना स्टार्ट कर देंगे। वेरस आप अगर रिवर्स करके देखो कि कल को इंग्लैंड के कोई बहुत बड़े बैट्समैन के बारे में, फॉर एग्जांपल एलिस्टर कुक के बारे में, कोई हमारा कोई गुमनाम बॉलर कोई बोल दे, क्या वो उस पर रिएक्ट करेंगे? नहीं करेंगे। तो किसी भी एस्पेक्ट में आप अगर देख लो, चाहे स्पोर्ट्स हो, एंटरटेनमेंट हो, हम लोग काफ़ी हद तक ऑब्सेस्ड हैं वेस्टर्न व्यू पॉइंट से। एक और मैं आपको एग्जांपल दूंगा हमारी ऑब्सेशन का। आई थिंक इंडिया उन गिने चुने देशों में से है दुनिया में जहां पर उन फॉरेनर्स की एक फैन फॉलोइंग है जो इंडियन मूवी ट्रेलर्स पे रिएक्शन देते हैं। आपने देखा होगा इसकी पूरी एक इंडस्ट्री है आज के समय यूट्यूब पर कई चैनल्स हैं जिनका काम ही यही है, वो ज़्यादातर अमेरिकन होते हैं या यूरोपियंस होते हैं, वो बस रिएक्ट करके बताते हैं कि इंडियन ट्रेलर्स कैसे हैं, इंडियन मूवीज़ कैसी है। और कई लाखों इंडियंस हैं जो ऑलमोस्ट वेट करते हैं उनके ओपिनियन का कि क्या वो कहते हैं कि ये मूवी अच्छी है या नहीं। तो ऐसा तो देखिए हमारा माइंडसेट है, ठीक है। अभी भी एक आप कह सकते हैं कॉलोनियल थोड़ा सा हैंगओवर है हमें। सो ऑब्वियस सी बात है, कल को अगर कोई भी रिपोर्ट आती है नॉर्वे से, स्वीडन से, उसको हम देंगे ज़रा तवज्जो। हम लोग तो यही मानेंगे कि अगर इन्होंने कहा है तो ठीक ही होगा, वेराज ये कहीं से फेयर है नहीं। और इसलिए अब विदेश मंत्रालय भी यहाँ पर एक प्लान ला रहा है कि क्यों ना इंडिया खुद पब्लिश करे अपनी वर्ल्ड डेमोक्रेसी रिपोर्ट। हमारे देश में भी बहुत सारे थिंक टैंक्स हैं, बहुत सारे स्कॉलर्स हैं, ये लोग क्यों नहीं पब्लिश करते एक इंडेक्स के इंडियन पर्सपेक्टिव से दुनिया में फ्रीडम कहाँ पर है, दुनिया में डेमोक्रेसी कहाँ पर तरक्की कर रही है। और इस पर बाय द वे एक इंटरनल नोट भी पब्लिश हो चुका है by the ministry of external affairs. यहाँ पे उन्होंने कहा है कि we may encourage one of the Indian independent think tanks to bring out its own annual World Democracy Report based on comprehensive parameters as well as an annual Global Freedom Press Index. क्योंकि मैं आपको यहाँ पर यह बता दूं कि रिलीजियस फ्रीडम प्रैक्टिसेस के नाम पर आपको इंडिया से बेहतर देश हो सकता है कि इस रीजन में मिले ना। किसी भी धर्म के आप अगर हो, आपको कंप्लीट फ्रीडम है यहाँ पर रिलीजियस प्रैक्टिस करने की। अभी हाल ही में हमने देखा है कि कई यूरोपियाई देश हैं जिन्होंने बुरखा को बैन कर दिया, कई वहाँ पे जो मॉस्क हैं वो बंद किए जा रहे हैं। फिर न्यूजीलैंड में आपको याद होगा कि मॉस्क पे कैसे अटैक हुआ था। तो ये सब जो चीज़ें हैं कभी काउंट की नहीं जाती, ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं इंडेक्सेस, रिपोर्ट्स, इन सबको इग्नोर कर देते हैं। और जब भी बात आती है फ्रीडम की तो ज़्यादातर ये फोकस करते हैं इंडिया या फिर बाकी जो एशियन कंट्रीज़ हैं इन पर, और खुद को ये रखते हैं रैंक वन से लेकर ट्वेंटी पर कि हम लोग बिल्कुल ओके हैं, हमारे यहाँ कंप्लीट फ्रीडम है, एवरीथिंग इज फाइन। तो मैं कहूँगा बिल्कुल इंडिया भी यहाँ पर एक लिस्ट तैयार कर सकता है कि किस कंट्री में रिलीजियस प्रैक्टिसेस की फ्रीडम है। और मैं कहूँगा यहाँ पर इंडिया अगर बिल्कुल भी बायस्ड होकर ना सोचे तब भी इंडिया की रैंक यहाँ पर काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि एटलीस्ट स्विट्जरलैंड, फ्रांस और कई और कंट्रीज़ की तरह हम किसी का रिलीजियस आउटफिट बैन तो नहीं करते, हम मॉस्क को शट डाउन तो नहीं करते। और यहाँ पे आप पूछेंगे कि ये जो आइडिया है कि इंडिया खुद का एक इंडेक्स तैयार करे, रिपोर्ट तैयार करे, ये कहाँ से आया था? देखो, इसके लिए सबसे पहले एक चिट्ठी भेजी गई थी पीएमओ को बाय सूर्य प्रकाश, ये है फॉर्मर प्रसार भारती चेयरमैन। इन्होंने लिखा कि एक गुमनाम सा इंस्टीट्यूट यूके में या फिर स्वीडन में एक रिपोर्ट तैयार करता है, और ये रिपोर्ट तैयार करी किसने है, गिनती के पाँच छः लोग होते हैं, कमरे में रिपोर्ट तैयार कर देते हैं और उसका मैसिव इंपैक्ट होता है इंडिया पे। तो क्यों ना हम भी एक इंडेक्स तैयार करें। हम यहाँ पर ये नहीं कह रहे कि उनके इंडेक्स को, उनके रिपोर्ट को हम बैन कर देंगे, उनको भी कवरेज मिलेगी, बिल्कुल कवरेज मिलेगी, मगर एटलीस्ट हमारा भी तो एक व्यू पॉइंट होना चाहिए। और यहाँ पे मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन कि क्या आपके हिसाब से इंडिया को भी अपना एक इंडेक्स तैयार करना चाहिए, world freedom index, world democracy index, या फिर आप यहाँ पर यह भी मान सकते हैं कि हमारे पास इंटरनेशनली अभी इतनी क्रेडिबिलिटी है नहीं, इतनी सॉफ्ट पावर है नहीं कि बहुत सी कंट्रीज हमारे इंडेक्स को, हमारी रिपोर्ट को सीरियसली ले। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to know your opinion. और फाइनली यहाँ पर यह भी मैं ऐड कर दूं कि मैंने आप लोगों के लिए लॉन्च करी है free UPSC test series made by me. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें हफ्ते में आपको तीन UPSC लेवल के टेस्ट मिलेंगे। आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा Unacademy Impulse, इसको क्लिक कर लो और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप फ़ोन पर हैं तो पहले Unacademy की जो ऐप है डाउनलोड कर लो, रजिस्टर कर लो और फिर जो ये लिंक है डिस्क्रिप्शन का उस पर क्लिक करना। आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा, एनरोल का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर लेना। अगर कोई कोड यहाँ पे मांगे तो कोड डाल देना PD10 और आप हो जाओगे यहाँ पर एनरोल। और जैसे ही ये टेस्ट अपलोड होगा यहाँ पर सीधा आपके मोबाइल पे आ जाएगी नोटिफिकेशन, एसएमएस भी आ जाएगा कि टेस्ट रेडी है, आप टेस्ट को कर सकते हैं अटेम्प्ट। और ये टेस्ट आपको मिलेगा दोनों लैंग्वेजेस में, हिंदी इंग्लिश दोनों। सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है स्टार्ट टेस्ट, हिंदी पे आप क्लिक कर सकते हैं and the and just begin the test. और इस तरीके से आपसे हर टेस्ट में 30 UPSC लेवल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, करंट अफेयर्स प्रॉपरली आपके कवर होंगे इन दिस टेस्ट सीरीज। और आपकी अगर रैंक आती है यहाँ पर वन टू टेन तो आपको इसकी रिवॉर्ड भी मिलेगी, गिफ्ट भी आपको मिलेगा इसका, जिसके बारे में आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा थ्रू योर ईमेल आईडी। तो एनरोल करिए Unacademy Impulse में टुडे। सो ये है एंड इस वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.